सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों का Winners World सीखेंगे नहीं तो जीतेंगे कैसे, मैं स्वागत करता हूँ। आज की इस क्लास को, आज की सेशन को एक नए तरीके से हमने शुरू किया है। आज उसकी पहली क्लास है। ये हमारी सीरीज जो है वो है कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस। बहुत शानदार सीरीज होने वाली है। इस सीरीज में हम उन क्वेश्चंस को लेंगे जो बेसिक कॉन्सेप्ट से रिलेटेड होते हैं, कुछ विशेष, कुछ मुख्य कॉन्सेप्ट्स जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। हमारे पास ये आइडिया कहाँ से आया? क्योंकि मैं आप लोगों को यूट्यूब का जो कम्युनिटी टैब होता है उसमें क्वेश्चन डालता हूँ, टेलीग्राम चैनल जो हमारा है वहाँ क्वेश्चन डालते हैं, आप लोग आंसर करते हैं। बहुत सारे बच्चे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने की वजह से बहुत मेहनत भी करते हैं, फिर भी आंसर सही नहीं कर पाते हैं। तो हमें लगा कि एक ऐसी सीरीज शुरू की जानी चाहिए जहाँ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस हों और उनको डिटेल्ड एक्सप्लेन किया जाए ताकि बच्चों को एग्जाम की तैयारी में बहुत फायदा मिले। तो उस लिहाज से हमने ये सीरीज जो शुरू की है कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस, कॉन्सेप्ट क्लियर तो हर एग्जाम फतेह। यदि कॉन्सेप्ट क्लियर है तो फिर किसी भी एग्जाम को आप पे डरने की जरूरत नहीं है, आसानी से आप हर एग्जाम को पास कर लेंगे। अब हम चलते हैं आज के क्वेश्चंस पे। आज का जो क्वेश्चन है वो ये है, देखिएगा आप सब लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर किया होगा। हमने इस क्वेश्चन को हमारा जो यूट्यूब का कम्युनिटी टैब है उसमें डाला था। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए थे, क्या कॉन्सेप्ट है समझने का प्रयास करते हैं। क्वेश्चन देखिएगा क्या क्वेश्चन है। There is room left in the auditorium. यहाँ आपको एक डिटर्मिनर भरना था। डिटर्मिनर सबके सिलेबस में है, ऑप्शंस आपके पास हैं मैनी, फ्यू, एफ्यू और लिटल। ये आपके पास ऑप्शंस हैं। बहुत सारे बच्चों को लगा कि रूम जो यहाँ है वो काउंटेबल नाउन है। बहुत सारे बच्चों ने बताया कि सर रूम जो है वो काउंटेबल नाउन है और काउंटेबल नाउन है तो डिटर्मिनर भी काउंटेबल नाउन के अकॉर्डिंग ही यूज होना चाहिए। तो उन लोगों का लॉजिक है, यानी आप लोगों का, बहुत सारे लोगों का लॉजिक है कि sir many, few, a few में से कोई एक होना चाहिए। तो पहली बात तो ये देखिएगा कि फ्यू, किसके साथ प्रयोग होता है? ये प्लूरल के साथ प्रयोग होता है। P L U R A L plural के साथ होता है। एफ यू का प्रयोग भी किसके साथ होता है? प्लूरल के साथ होता है। किसके साथ होता है बेटा? प्लूरल के साथ। और मैनी का प्रयोग भी किसके साथ होता है? प्लूरल के साथ। P L U R L plural. जबकि आप जैसा कह रहे हैं कि रूम काउंटेबल नाउन भी हो सकता है, हालाँकि यहाँ काउंटेबल नहीं, हम समझेंगे इसका, तब भी यहाँ किसका प्रयोग नहीं होना चाहिए? मैनी, फ्यू, एफ्यू का प्रयोग नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये जो है वैसे भी हमें क्या नजर आ रहा है? सिंगुलर नजर आ रहा है। क्या नजर आ रहा है बेटा हमें? सिंगुलर नजर। तो एक बात तो ये, दूसरी बात आप बेटा एग्जाम में लॉजिक्स को समझिएगा, आगे पीछे चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा, देखने की कोशिश कीजिएगा, तब एग्जाम में आपके क्वेश्चन सही होते हैं। ये देखिएगा, देयर को जब इंट्रोडक्टरी एडवर्ब के रूप में यूज किया जाए, देयर यहाँ क्या है? इंट्रोडक्टरी एडवर्ब। जब देयर को इंट्रोडक्टरी एडवर्ब के रूप में यूज किया जाए तो यहाँ जो वर्ब आती है वो इस वर्ब के बाद आने वाले नाउन या प्रोनाउन के अनुसार होती है। ये आप जानते हैं सब, क्लियर है ये बात? जिस प्रकार से there are many boys in the class, ऐसा ही तो लिखते हैं आप लोग, there are many boys in the class, boys, ये तो ये आर जो आया है ये किसके अनुसार आया? ये बॉयज के अनुसार आया है, ठीक है। तब भी आपको मानना चाहिए कि यहाँ कोई न कोई क्या है, ये सिंगुलर है, इसलिए क्या आया हुआ है? इज आया हुआ है। आप कहेंगे सर बात तो ठीक है, लेकिन फिर भी लिटिल तो नहीं आना चाहिए, क्योंकि लिटिल का जो प्रयोग होता है वो किसके लिए होता है? अनकाउंटेबल के लिए होता है। ये बात भी ठीक है। अब देखो इसमें एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा क्यों गया? पूछा यूँ गया कि रूम का मतलब एक तो होता है कक्ष, एक तो रूम का मतलब क्या होता है? कक्ष होता है, यानी कमरा होता है रूम का मतलब, और वहाँ वो काउंटेबल नाउन होता है जिसका प्लूरल जो होता है वो होता है रूम्स होता है। क्या होता है भैया? रूम्स होता है। जैसे there are many rooms, there are many rooms in my school, ये आपने बहुत बार लिखा होगा, छोटे बच्चे थे तब आपने ऐसे वगैरह लिखे होंगे, there are many rooms. तो ये जो रूम है ये आपका कक्ष है, ये कक्ष यानी कमरा है ये, और कमरा है तो इसका प्लूरल बन गया रूम्स। क्लियर होगी बात यहाँ। एक रूम वर्ड होता है जिसका मतलब होता है स्थान, कमरे के अंदर, कहीं भी चार दीवारी के अंदर, या फिर जिसको स्पेस के रूप में मानते हैं। क्या है? स्पेस। जैसे एसपी स्पेस, स्थान कह दो आप उसको, क्या कह दो भाई, स्थान कह दो। जैसे इस कमरे में ही, जिस कमरे में हम पढ़ रहे हैं, इस कमरे में अब कोई और जगह नहीं बची है। There is no room in the compartment. Railway का जो कंपार्टमेंट है, डब्बा है, उसमें और जगह नहीं है, और आदमी उसमें नहीं आ सकते। तो वहाँ क्या है, there is no room left in the compartment. वहाँ रूम जो होता है उसके लिए is verb आती है, क्योंकि वो रूम जो है वो स्थान के लिए प्रयोग होता है, और जो कि क्या होता है, अनकाउंटेबल होता है। क्या होता है बेटा, वो अनकाउंटेबल होता है। ये बात समझ में आ गई आपके, आ गई ना? अब बताइए इसके साथ किसका प्रयोग होना चाहिए? लिटिल का होना चाहिए ना, क्योंकि लिटिल का प्रयोग किसके लिए होता है, अनकाउंटेबल के लिए होता है। इसलिए यहाँ क्या आएगा, there is little room left in the auditorium. समझ में आ गया? ऑडिटोरियम क्या होता है, एक सभा कक्ष होता है जिसमें बैठने के लिए और जगह नहीं रही होगी, उस सेंस में इस सेंटेंस को लिखा जाता है। समझ में आ गई बात? तो चलो हम और बहुत सारे कॉन्सेप्ट इसमें हैं, उनको भी साथ-साथ समझने का प्रयास कर लेते हैं। जब हमने क्लास शुरू ही की है तो दो तीन बातें और आपको काम की समझा देते हैं। लिटल जो है उसका प्रयोग, little, L I double T L A, little कह दो, ए लिटिल कह दो, the little कह दो, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, उसको हम अलग पॉइंट में पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं। मैं कुछ सेंटेंस लिख रहा हूँ। A little girl was standing there, S T A N D I N C, A little girl was standing there. आपके पास यहाँ लिटिल वर्ड है, इसको देखिएगा ठीक ढंग से, देख लेंगे। आपको बताना है कि ये कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है, क्या ये सही है। एक बात हो गई। दूसरा देखिएगा, दूसरा सेंटेंस हो लिखा, little of wealth, little of wealth remains now, remains now. बहुत कम पैसा बचा है, न के बराबर पैसा बचा है। दूसरा वर्ड यहाँ लिटिल है, ये बताना है कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच है। और तीसरा जो क्वेश्चन है वो है there is little doubt about it, इसके बारे में कोई डाउट नहीं है। तीसरा है there is There is little, L I double T L E, there is little, D O U B T, there is little doubt about it, इसके बारे में कोई डाउट नहीं है। ये लिटिल है, ये लिटिल है और ये लिटिल है, तीनों हैं जो अलग-अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच है। देखिए मेरा ये मानना है कि पार्ट ऑफ स्पीच जो है वो, वो आपकी बहुत क्लियर होनी चाहिए, उसमें किसी प्रकार की कोई कंफ्यूज किसी को होना नहीं चाहिए। ये जो लिटिल है ये यहां देखिएगा गर्ल काउंटेबल नाउन है, उसके साथ आया है, तो यहां लिटिल का मतलब थोड़ा नहीं है, लिटिल का मतलब कम मात्रा में नहीं है, लिटिल का मतलब हार्डली एनी नहीं है, जो कि लिटिल जब डिटर्मिनर होता है तब प्रयोग में होता है। तो यहां लिटिल क्या है, यहां लिटिल एडजेक्टिव है, A D J E C T I V, there a, यहां लिटिल जो है वो क्या है बेटा, वो विशेषण है आपका। क्या भाई वो विशेषण। समझ में आ गई बात? यहां छोटा, एक छोटी लड़की है, यानी साइज में उम्र में जो कम है उसको क्या कहा हुआ है, अ लिटिल गर्ल कहा हुआ। A little house is there, we have constructed a little house, we have, we have constructed, C O N S T R U C T D, we have constructed a little house. अब अ लिटिल हाउस जो है, यहां जो लिटिल है ये एडजेक्टिव है और ये ए जो है ये किसके लिए आया हुआ है, हाउस के लिए आया हुआ है। समझ में आ गया? यहां डिटर्मिनर है ही नहीं लिटिल। जैसे बिग होता है बड़ा घर, उसका यहां ऑपोजिट है, ये बिग का क्या है बेटा, ऑपोजिट है। समझ में आ गई बात भैया, क्लियर होगी बात? यहां देखिएगा दूसरा सेंटेंस जो है little of wealth remains now, ये दूसरा सेंटेंस आप लोग देखिएगा जब तक मैं इनको मिटा देता हूं, ठीक है भाई। यदि आप लोग पहली बार चैनल पे हैं तो निश्चित रूप से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा कि बहुत सारे, अ, शानदार शानदार वीडियोज आपको मिलते रहते हैं। और यदि आप पहले से सब्सक्राइबर हैं, रोजाना क्लास देखते हैं, तो ये आपके, अ, मान के चलिएगा कि हम आपसे आशा रखते हैं कि आप निश्चित रूप से इसको शेयर करेंगे अपने साथियों के साथ, जरूर कीजिएगा। लिटिल जो है, यहां लिटिल जो है वो क्या है, यहां लिटिल प्रोनाउन है, P R O N O U N. क्या है बेटा, यहां प्रोनाउन है। समझ में आ गया? जब डिटर्मिनर को ऑफ के साथ यूज किया जाए, each of, some of, many of, इस प्रकार से, कैसे, ईच ऑफ, दूसरा many of, either of, Neither of, neither of. ये जब आपके पास यहाँ ईच है, आइदर है, नाइदर है, मैनी है, जब ऑफ के साथ यूज होते हैं तो ये प्रोनाउन के रूप में यूज होते हैं। तब आपको पूछा जाए क्या है, प्रोनाउन है। तो यहाँ जो लिटिल है वो क्या है, प्रोनाउन है। समझ में आ गई। और तीसरा देखिएगा, देयर इज लिटल डाउट। यहाँ जो लिटिल है ये इस डाउट के लिए आया है जो कि अनकाउंटेबल नाउन है, और यहाँ जो लिटिल है वो डिटर्मिनर है। क्या है बेटा ये, D E T R M I N E R, determiner है। समझ में आ गई बात। तो ये लिटिल का कॉन्सेप्ट था कि किस प्रकार का क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं लिटिल पे, वो था कॉन्सेप्ट। और बहुत सारे बनते हैं, little, a little, the little, इसमें बनते हैं, few, a few, the few. तो डिटर्मिनर्स का जो चैप्टर है बहुत शानदार चैप्टर है, हमने आप लोगों को बहुत अच्छे से करवाया है। एक बात और मैं आप लोगों को बता दूँ कि वहाँ से भी कई बार क्वेश्चन आता है और आपको थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता होती है। कैसे देखिएगा, मैनी का प्रयोग जो है वो किस प्रकार के नाउन के लिए होता है? मैनी का प्रयोग के काउंटेबल प्लूरल नाउन के साथ होता है, ये बात ठीक है। मैनी, मैनी जिसको कहते हैं M A N Y, many का प्रयोग जो है वो काउंटेबल प्लूरल के साथ होता है। जैसे मैनी बॉयज, ठीक है बात, मैनी बॉयज, ठीक है। लेकिन मैनी ए का प्रयोग जो है, मैनी ए का प्रयोग जो है ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ होता है, सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ होता है। मैनी ए बॉय is, और वह भी कैसी आती है, सिंगुलर आती है। Many a, many a boy is standing there, many a boy is preparing well, many a boy is preparing for the examination. तो ये जो चीजें थी वो आपको इसमें समझना था। फ्यू का प्रयोग किसके साथ, हमेशा काउंटेबल प्लूरल के लिए, किसके सेंस में, न के बराबर, हार्डली एनी के सेंस में। और एफ यू का प्रयोग जिसमें थोड़ी सी मात्रा हो, तो ये एक अलग कॉन्सेप्ट है, इसको हम, अ, वापस किसी क्वेश्चन के माध्यम से समझेंगे। तो यदि आप लोगों को ये क्लास ठीक लगी हो, ये सीरीज अच्छी लगी हो, और यदि आप चाहते हैं कि इस सीरीज को हम कंटिन्यू करें, तो निश्चित रूप से आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा जरूर। Thank you, thank you very much.